हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के शुरू करते हैं। दोस्तों आज हमको जानना है वर्षा जल का संग्रहण, यानी कि वर्षा जल को संग्रहण कैसे किया जाता है और कैसे नहीं किया जाता है और किसे कहते हैं, क्या होता है, उसके विषय में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए वर्षा जल, वर्षा जल कहने का मतलब जो बरसात, यानी कि बरसात का जल, और संग्रहण कहने का मतलब जमा, यानी कि वर्षा जल को जमा करना ही कहलाता है वर्षा जल का संग्रहण। तो देखिए एक हम बात बताते हैं। देखिए हमने देखा है कि वर्षा के रूप में जो जल हमें प्राप्त होता है, वर्षा के रूप में जो जल हमें प्राप्त होता है उसमें से अधिकांश यानी कि अधिक जल जो है ऐसे ही बह जाते हैं। क्या होते हैं? हमने देखा है कि वर्षा के रूप में जो जल हमें प्राप्त होता है उसमें से अधिकांश ऐसे ही बह जाते हैं। और वर्षा जल का उपयोग भौम जल स्तर में पुनः पूर्ति करने के लिए किया जाता है। वर्षा जल का उपयोग भौम जल स्तर की पुनः यानी कि दोबारा पूर्ति प्राप्त करने के लिए किया जाता है। इसे हम जल संग्रहण अथवा वर्षा जल संग्रहण कहते हैं। बस इतना समझिए कि जलों को जमा करना कहलाता है जल संग्रहण। तो वर्षा जल को संग्रहण करेंगे तो हो गया वर्षा जल संग्रहण। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, तभी मैं आपका जो वीडियो मैं चढ़ाऊँगा वो आपको मिलेगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।